नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET Pathshala, आप का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग course wise cut off analysis करने वाले हैं। मींस की पीजी के ऑलमोस्ट जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, एमए है, एमएससी है, एमकॉम है, सभी कोर्सेज को एक साथ देखेंगे कि वो कितना नंबर लाने पे एडमिशन होने की संभावना नजर आती है। सो फाइनली इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं आपको बता दूं कि CUET Pathshala पे आपको ऑफिशियल, अनऑफिशियल और बहुत सारा एनालाइज वीडियो कंटिन्यूअस प्रोवाइड कराया जाता है, जो कि आपके एडमिशन के प्रिपरेशन से लेके काउंसलिंग में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है। और साथ ही साथ लास्ट ईयर हम लोगों ने यानी CUET 2022 के थ्रू जो BHU में एडमिशन हुआ या बाकी यूनिवर्सिटीज में एडमिशन हुआ, उसके ऑफिशियल कट ऑफ की जो लिस्ट है आपको इसी चैनल पे देखने को मिला। आप चाहो तो एक बार 2022 का जो हम लोग का लिस्ट है पूरा देख लो। हम लोगों ने सबसे पहले उस ऑफिशियल लिस्ट को आप तक पहुंचाने की कोशिश की थी और इस साल भी पूरी कोशिश है। तो ऐसे में आपको CUET Pathshala सब्सक्राइब करना चाहिए, बेल आइकन को प्रेस करना चाहिए, जिससे कि जैसे ही वो लिस्ट आपका यहाँ आना शुरू हो जाए, हम लोग ऑफिशियली कांटेक्ट करके आप तक वो लिस्ट पहुंचाने की कोशिश करें कि हाँ, फर्स्ट राउंड कट ऑफ इतना मार्क्स गया है, सेकंड राउंड कट ऑफ इतना गया है, थर्ड राउंड इतना गया है, आगे पेड सीट का कट ऑफ आने की संभावना है कि नहीं है, कितनी सीटों पे एडमिशन हो चुका है, ये तमाम जो डिटेलिंग है वो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा इस एक चैनल CUET Pathshala पे। So again I am saying please subscribe this channel, like this video, share this video. आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर लेते हैं पर्टिकुलर इस CUET 2023 के एग्जाम पैटर्न पे, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जो इस बार 2023 का एग्जाम हुआ था वो हुआ था 100 ऑफ क्वेश्चंस का, यानी 100 क्वेश्चन का एग्जाम हुआ जिसमें part A and part B हुआ करता है, ठीक है। आप ये देखो सेकंड पे, जिसमें हम लोग अभी बात कर रहे थे 25 question part A and 75 question domain यानी पार्ट 2 का। बेसिकली ये 100 क्वेश्चन जो है, ईच क्वेश्चन कैरी 4 मार्क्स, ठीक है। मतलब 4 नंबर का एक पेपर आपका, एक क्वेश्चन जो था वो हुआ था, और टोटल जो मार्क्स आएगा निकल के वो हो जाएगा आपका, ठीक है, वो हो जाएगा आपका 400। बेसिकली ये 400 जो है आपका टोटल मार्क्स है। इसी 400 में आपको BHU PG में एडमिशन लेने के लिए मार्किंग की जाएगी, कट ऑफ रिलीज किया जाएगा। अब हम लोग देखते हैं, ठीक है, कि वो जो कट ऑफ है वो किस तरीके से फ्रेम हो रहा है एक यूनिवर्सल लेवल पे, यानी वर्सटाइल लेवल पे, डायनामिक लेवल पे, हर एक कोर्स को अगर मैं एक साथ एक नजर से देखूं तब, ठीक है। अभी बहुत ही पीसफुली, बड़े ही शांति से एक बात आपको समझाना चाहूंगा कि BHU में as a PG course admission लेने आते हो तो बहुत सारे कोर्स रन करते हैं। बस आपके एमए में कम से कम 10-15 कोर्सेज होंगे, एमकॉम आपका एक हो गया, एलएलबी आपका एक हो गया, बीएड आपका एक हो गया, एमएससी में कम से कम 10-15 कोर्सेज होंगे, उसके बाद प्रोफेशनल कोर्स में कम से कम 7 से 9 कोर्सेज होंगे। आप जस्ट सोचो कि कितने सारे कोर्सेज हैं। तो इन पूरे कोर्सेज को पहले मैं एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे कोशिश कर रहा हूं बताने का कि आप अगर इतना क्वेश्चन सही किए हो तो आपको लगभग हर एक कोर्स में एडमिशन लेने की संभावनाएं नजर आती हैं। उसके बाद हम लोग इंडिविजुअल एक एक कोर्स का भी कट ऑफ देखेंगे, ठीक है। अब देखो एमए में जो फेमस कोर्सेज हैं जिसमें सीटें बहुत ज्यादा है, बेसिकली देखो कट ऑफ बनाने के लिए क्या चीज मैटर करता है, नंबर ऑफ सीट्स और उसमें कितने लोग आना चाहते हैं, यानी number of applications, number of registration. ये दो चीजें जो हैं वो बेसिकली कट ऑफ को फ्लक्चुएट करती हैं, यानी अप डाउन करती है, ज्यादा हो सकता है कम हो सकता है। किस पे डिपेंड करता है, नंबर ऑफ सीट पे और नंबर ऑफ रजिस्टर्ड एप्लीकेशंस और स्टूडेंट्स पे। अब ऐसे में हम लोग ये देख रहे हैं कि बीएचयू में पीजी में ऐसे कौन-कौन से कोर्सेज में सीटें बहुत ज्यादा है। जैसे कि मैं एलएलबी की बात करूं, 250 से ज्यादा है, लेकिन उसमें डिजायर्ड स्टूडेंट भी बहुत ज्यादा है। जैसे मैं बीएड की बात करूं, बीएड में क्या है, बच्चे बहुत आना चाहते हैं लेकिन सीटें कम है, 30 35 30 35 30 35 सीटें हैं वहां पे। अब मैं एमए हिंदी की बात करूं, a lot of seat, 94 plus paid seat and affiliated में भी अवेलेबल है। फिलोसफी की बात करो, आईपीआर और फिलोसफी दोनों मिला के लगभग 200, फिर पेड सीटें, फिर उसके बाद इसके एफिलेटेड कॉलेज अवेलेबल है। इंग्लिश की बात करो, एफिलेटेड भी अवेलेबल है, एफएमसी में भी है, दो ढाई सौ सीटें। एमकॉम बहुत ज्यादा सीटें, एआईएससी बहुत ज्यादा सीटें। लेकिन अब मैं बात करूं प्रोफेशनल कोर्सेज में, लाइक मास कॉम ज्यादा नहीं है, एमपीएमआईआर ज्यादा नहीं है, सब तीस पैंतीस तीस पैंतीस तीस पैंतीस तीस पैंतीस तीस पैंतीस सीटें हैं। अब बात आती है कि सर फाइनली आप ये बताओ कि हम लोग चिंता मुक्त कैसे हो जाएं, उस पर्टिकुलर आप मार्क्स या नंबर को बता दो हमें। तो आइए हम लोग उसकी बात करते हैं। जैसे आप एमए में जनरलाइज जो कोर्स की बात करते हो, जैसे कि मैं आपको एक बार यहां पे जो लिखा है उससे अलग बता देता हूं, MA psychology, MA geography, MA history, MA political science, MA Hindi, MA English, MA philosophy और एमए एआईएससी एंड संस्कृत। ये जो एमए के कोर्सेज हैं एज अ पीजी, इन सब में सीटों की कोई कमी नहीं है, ऑलमोस्ट इन सब में सीटें अच्छी खासी हैं। उसके बाद रिजर्वेशन भी अवेलेबल है, लाइक सुपर न्यूमेरिक सीटें भी ऐड होती हैं, ठीक है, जैसे कि paid seat, sports quota, foreign quota, employee quota, ये सब कुछ इसमें अवेलेबल है और ये सभी सीटें जो है एफिलेटेड कॉलेज में, में भी अवेलेबल है। आपको अगर इसमें एडमिशन चाहिए तो आप बस इतना देखो कि आपने जो 100 क्वेश्चन आपको मिला था पेपर में, उसमें आप क्या 50 प्लस करके आ रहे हो। अगर आप ये 50 प्लस सही करके आ रहे हो, क्योंकि वन बाई फोर जो है आई थिंक आपका निगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है, तो कहने का सेंस ये है कि इस 50 को 4 से गुणा कर दो 200, आप लगभग 190 और के ऊपर में हो तो आप एक बार बीएचयू में एडमिशन लेने की उम्मीद कर सकते हो इन सभी कोर्सेज के लिए।
इसमें कुछ कोर्सेज अप डाउन हो सकते हैं, मैं अभी इंडिविजुअल बात करूंगा, मेरी बात समझ गए कि नहीं समझ गए? मैं आपको एक ही बार में हर एक कोर्स को इंट्रोड्यूस करा रहा हूं, इसलिए मैं जनरलाइज एक तरह से कट ऑफ बना रहा हूं, ठीक है। अब बात करते हैं एमएससी में। एमएससी जो है बेसिकली इसमें सीटें ज्यादा नहीं होती हैं और इसमें इंटरेस्टेड जो बच्चे होते हैं वो भी बहुत फोकस्ड होते हैं। ऐसा नहीं है कोई भी मुंह उठाया और चल दिया एमएससी में एडमिशन लेने। बेसिकली ये बच्चे जो होते हैं वो तो या तो बीएचयू के होते हैं या ऑलरेडी किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करके आना चाहते हैं, बहुत डेडिकेटेड होते हैं। तो ऐसे में इसमें पहले तो पेपर का लेवल भी हाई होता है, जनरली 50, 60, 70 क्रॉस करना अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है। आप इस बार का ग्राउंड रिपोर्टिंग देखोगे, एमएससी वाले <laughs> हालत खराब हो गया एग्जाम में उनके। 45-50 अगर आप सही कर देते हो तो आपके एडमिशन की संभावना है। लेकिन यहाँ पे ये चीज भी समझो, ऐसा नहीं 50 सही कर रहे हो और पूरे 100 अटेम्प्ट करके आए थे तो 50 का निगेटिव मार्किंग भी हो जाएगा 20 नंबर, ठीक है। बेसिकली ध्यान देना कि जब मैं 50 की बात कर रहा हूं तो 50 के मल्टीप्लाई मार्क्स की बात कर रहा हूं, मल्टीप्लाई बाई 4, ठीक है। एमएससी में लगभग इतने सही क्वेश्चन करने पे एडमिशन होने की संभावना है। बाकी आप कमेंट करके बताओ, मैं इंडिविजुअल ले आऊंगा, ठीक है। जल्दी जल्दी कमेंट करो, जिस जिसका कमेंट आएगा उसका इंडिविजुअल कट ऑफ मैं आपके सामने रखूंगा और आज भी कुछ का मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। प्रोफेशनल कोर्सेज क्या होता है? प्रोफेशनल कोर्सेज मतलब होता है जिसको करने के बाद प्लेसमेंट की संभावना होती है एज अ पर्टिकुलर किसी मैनेजमेंट कमेटी के लिए। मतलब कहने का मतलब यह है जैसे कि मास कम्युनिकेशन, एमपीएमआईआर, एमएसडब्ल्यू, ये सभी कोर्सेज जो हैं, ऐसे ही बहुत सारे एमलीब है, लगभग 7-8 कोर्सेज होते हैं जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज में आते हैं। और इनका जो पेपर है वो जनरल पेपर हुआ होगा आपका, जो आप लोगों ने जनरल पेपर दिया होगा, कॉमन पेपर वही हुआ होगा। इसमें सीटें बहुत लिमिटेड है, सब में लगभग 30 35 30 35 30 35 30 35 30 35। तो ऐसे में जो इंटरेस्टेड बच्चे हैं वो बहुत ज्यादा है। पहले ऐसे नहीं हुआ करते थे, लेकिन जैसे जैसे हमारा पूरा सोसाइटी जो गवर्नमेंट है वो कॉमर्शलाइज्ड हो रहा है, इन सब कोर्सेज में बच्चे बहुत आना चाहते हैं। जैसे एमपीएमआईआर प्लेसमेंट है भाई, 9 लाख का प्लेसमेंट है, 7 लाख 8 लाख का प्लेसमेंट है। ऐसे और भी बहुत से प्रोफेशनल कोर्सेज हैं जिसमें 3-4 में प्लेसमेंट आराम से है। तो भाई जाहिर से बच्चे डेडिकेट हो जाएंगे। अब भाई पत्रकारिता यानी जर्नलिज्म जो है वो पूरे इंडिया में बहुत इसमें ट्रेंडिंग चल रहा है कोर्स। कोई भी सोचता है कि अरे जर्नलिस्ट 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 बन जाते हैं, पत्रकार बन जाते हैं। तो ऐसे में इस कोर्स का भी एडवर्टाइजमेंट अच्छा हो चुका है। तो बच्चों का इंटरेस्ट इस कोर्स के मेरिट को थोड़ा हाई कर रहा है। वैसे मैंने जो 70 प्लस लिखा है बहुत ज्यादा लिखा है, इसमें भी 60 वाट के ऊपर रहोगे, अलग-अलग कोर्स पे डिपेंड करता है, एडमिशन होने की पूरी संभावना है।
खासकर इन सभी कोर्सेज में जो लोग बीएचयू से आते हैं, जो ऑलरेडी यूजी अपना बीएचयू से किए हुए हैं, उनके लिए सब और नीचे चला जाएगा भाई। बीएचयू के कोटा का प्रयोग आप अगर करते हो तो आपको बीएचयू के मास्टर्स में एडमिशन लेना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग एक कोर्स को प्रैक्टिकली देखते हैं कि वो लास्ट ईयर का कितना कट ऑफ बना रहा है। यहां पे जो कट ऑफ मैंने आपको दिया है ये है एमए ज्योग्राफी का, जो कि साइंस में भी आता है, यानी ज्योग्राफी जो है ना बेसिकली ये साइंस का भी हिस्सा है और आर्ट्स का भी हिस्सा है, तो इसमें जो सीटें हैं वो दोनों के लिए रही होंगी। तो ये एक highest cut off releasing course है। कहने का सेंस ये है कि अगर इसमें जितने भी नंबर्स आपको दिख रहे हैं, इससे कम नंबर में आपके इसी कैटेगरी में अलग बीएचयू के कोर्सेज को एडमिशन मिलने की पूरी संभावना है। इसीलिए मैंने ज्योग्राफी चूज किया है। मेरी बात समझ गए? मैंने ऑलरेडी एक हाईएस्ट पेइंग कोर्स को चूज किया है, ठीक है, highest cut off release releasing course को। जनरल 240 यहां बताया जा रहा है, 240 को अगर आप कन्वर्ट करते हो तो कितना आ रहा है, छह चौके चौबीस, साठ क्वेश्चन। मैंने क्या बोला था स्टार्टिंग में 50 के ऊपर, अगर ये कट ऑफ नीचे, क्योंकि पहला कट ऑफ है, अगर सेकंड थर्ड पे गया होगा तो 240 घट के 220 हुआ होगा। मैंने सही बोला कि नहीं बोला? ये पब्लिक लोगों के लिए है। अगर मैं बीएचयू कोटा ऐड कर दूं तो ये 10-5 नंबर कम होता जाएगा। हर एक कैटेगरी में अगर मैं बीएचयू कोटा जोड़ दूं, बीएचयू, ठीक है, हर में बीएचयू, क्योंकि हर कैटेगरी का बीएचयू अपना अलग निकालता है, इन सभी का बीएचयू का अपना अलग निकला होगा, ठीक है। ये सभी अगर आज जब बीएचयू कोटा रिलीज हुए होंगे तो सब में 10-5 नंबर कम हो जाएंगे। अब मैं अगर प्रैक्टिकली आपको एक आ, किसी का एग्जांपल दूं, मान लो कि मैं हमें हिंदी का देना चाहूंगा, आराम से, से 200 प्लस में एडमिशन होने की संभावना रहेगी, ठीक है। ओबीसी का अगर मैं हिंदी का देना चाहूंगा तो ये कम से कम 10 नंबर घटा दो, इसमें 190 के आसपास में होना चाहेगा। अगर मैं फिलोसफी ले लूं ना तो वो तो 120-30 पे एडमिशन होने की संभावना है, क्योंकि उसमें सीटें डबल हैं, आईपीआर भी है और बच्चे उतने इंटरेस्टेड नहीं होते। लेकिन एमए हिंदी में बच्चे बहुत ज्यादा हैं, बेसिकली एफिलेटिव बच्चे ही बहुत आना चाहते हैं, इंग्लिश में बहुत आना चाहते हैं, साउथ है, बंगाली है, ये लोग बहुत आना चाहते हैं, ठीक है। और हिस्ट्री बहुत ज्यादा डिमांडिंग है। हिस्ट्री में देखो जो कट ऑफ का लेवल है ना, लगभग इसी ज्योग्राफी को आप रिपीट कर लो, हिस्ट्री के बच्चे इसी को रिपीट कर लो, पॉलिटिकल साइंस के बच्चे इसी को रिपीट कर लो, इसी कट ऑफ को रिपीट करो, लगभग इतना आ रहा है आपका एडमिशन होने की संभावना है। ये फर्स्ट राउंड कट ऑफ है आपके लिए, means MA history, MA geography, MA political science, इन सबके लगभग यही है, ठीक है। तो प्लीज आप लोग अब मुझे कमेंट करके बताओ कि सर आप पर्टिकुलर मुझे इस कोर्स का दो, क्योंकि ये वीडियो मैंने बोला ना कि जनरलाइज बनाया, जिससे कि आप कम से कम अब इससे इतना अंदाजा लग गया होगा ना भाई कि आप बीएचयू में आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो, मेरी बात समझ रहे हो ना। सो प्लीज आ, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूं कि आप मुझे इस कमेंट में कमेंट डालो कि सर हमें एलएलबी का चाहिए, हमें बीएड का चाहिए, हमें ज्योग्राफी का चाहिए, पॉलिटिकल साइंस का चाहिए, हिस्ट्री का चाहिए, हिंदी का चाहिए, इंग्लिश का चाहिए, मुझे प्रोफेशनल कोर्सेज का चाहिए, मुझे एमकॉम का चाहिए, एमएससी का चाहिए, स्टैट्स का चाहिए, जिसका भी चाहिए आप कमेंट करिए। मैं आपको टू डेज के अंदर पूरा का पूरा 2023 के साथ ले आऊंगा, मतलब 22 का दिखा के 23 में क्या अप डाउन हो सकता है एक सर्वे के करा के, मतलब पोल डाल दूंगा, बच्चों से फीडबैक ले लूंगा कि किस कितना जा रहा है अप डाउन, और उसी से एनालाइज करके मैं आपको एक फिक्स जो है, लगभग फिक्स जो है वो official cut off, unofficial cut off, estimated cut off दे दूंगा। सो फाइनली ऐसे ही वीडियोस के चलो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। बहुत सारी शुभकामनाएं, मुस्कुराते रहिए और मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। हमारे यहाँ 2024 के लिए कोर्स स्टार्ट हो रहा है। आपके घर में कोई भी छोटा भाई बहन हो, आप यूजी पीजी की प्रिपरेशन कराना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है या स्क्रीन पे एक नंबर है, उस पर व्हाट्सअप करके कोर्स डिटेलिंग ले लो और 2024 की प्रिपरेशन आप अभी से स्टार्ट कर सकते हो। बहुत सारी शुभकामनाएं और इसको प्लीज शेयर जरूर करिएगा। Okay, all the best.